कि नमस्कार मैं सुनी सुनीड आप सभी का चपा समात के युट्यूब चलाएं पर हादिक स्वागत करता है आप सभी सुरोता का स्वागत है चलते हैं हम आज सेट्री और सेल्फी बेट्री के प्रोग्राम में संजेज जी जो दर्वांगा से चलके आये हैं उनके मुखारविन से सुनते हैं कि वो सेल्फी बेट्री के बारे में और सेट्री के बारे में क्या जानकारी दे रहे हैं आज से चार रोज पहले हम लोग को इमेल के द्वारा सीकागो इंवर्सिटी इपिक इंडिया के तात्वा दहान में वायू पर्दूसन को लेकर के प्रोग्राम है उसमें के लिए हम लोग दर्भंगा से संजर कुमार, मुझफर पूर से संजीव समयर सर जी, मुकेश गुपता जी, रामलाल सर जी एवं आने साथी वहां उपस्थित हजारों के संख्या में होंगे जो वायू पर्दूसन का आयोजन होटल मोरिया में किया जाएगा तो उसमें जो वायू पर्दूसन का जो थीम है उसके लेके वहां जो कारेसाला होगा तो हम लोग कैसे मने अपने समाज में क्या करेंगे ताकि वायू पर्दूसन कम हो सके या जो भी पर्दूसन की समस्या जैसे मिर्दा परदूसन हो गया वायू परदूसन हो गया धोनी परदूसन हो गया तो उसके लिए क्या आवर्णेश की हमारे समाज में जरूरत है उसके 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 पर क्या आप बोलना चाहेंगे देखिए हम लोग तो वायू परदूशन हो या मिर्दा परदूशन हो काम तो हम लोग एक ही कर रहे हैं लेकिं खास करके जो आज इपिख इंडिया इबं सिकागो इंवर्सीटी अमेरिका के तक्वाधभान में जो प्रोग्राम है उसमें हम लोग कुछ सीखेंगे और सीखाने के लिए हम लोग को आमंत्रित किया गया है ठीक है और हम लोग जो प्रयाबरन के परती जो जागरुक है आज से लगभागे बहुत साथी बाद में जुरे हैं लेकिन 23 अगस्त 1993 से इसका सुरुवात किये थे आज पुड़े भारत में फैल चुका है और इसका फायदा भी नजरा रहा है इसमें देखने को मिल रहा था कि भारत सरकार और राज सरकार के द्वारा भी मतलब प्रयाबरन एवंबन भी भाग भी है उन्हों के पास लेकिन फिर भी ओ लोग सुस्ती बरत्ते थे लेकिन आज युवा आगे आये हैं तो उन्हों को भी लगा कि नहीं युवा आगे है तो हम लोग को भी कुछ काम करना चाहिए तो आज के डेट में ओ लोग भी अपने अस्तर से भी कुछ पौधे उधे लगा रहे हैं तो हम लोग को फाइदा नजर आ रहा है और आगे आने वाले समय में भी हम लोग को फाइदा होगा नहीं होगा ऐसी बात नहीं है और गाउन समाज में बदलाव जो हो रहा है निश् ज्यादा से ज्यादा संख्या में जूर रहे हैं तो यह हमें विश्वास है और विश्वास से ही सब कुछ होता है अंत में आपसे एक मने कॉमेंट लेना चाहेंगे और चाहेंगे कि आप जो यह टोपी पेन रहे हैं तरह तरह के लोग ठिपनिया करते होंगे आप कैसा करते हैं और देखिए अपना एक जुनून होता है लोग क्या कहेंगे हसेंगे या क्या करेंगे उससे हमें कोई लेना देना नहीं है लोग कॉमेंट करते हैं करते रहेंगे और करेंगे भी लेकिन आज के रेट में जो आज कॉमेंट आज के रेट में जो कॉमेंट करते हैं उन हम यूबा आगे बढ़ेंगे निश्चित रूप से बढ़ेंगे और बढ़ते हैं एक चीत ओर देखने को मिल रहा कि जब हम लोग पौधह लगाकर करके जब देखते हैं कि छोटा सा न LAUセ पौधह लगाते हैं जब पौधा लगाने के बाद जब बड़ा होता है तो हम लोग को इतनी खुशी मिलती है कि जैसे लगता है कि अगर फीवर वो तो भाग जाता है बीमारी हो भी तो भाग जाता है इतनी खुशी मिलती है कि मेरा पौधा लगाया हुआ यह अपना जुनून होता है गौर्बानवित महसूस कर रहे हैं ये टौपी सेव टिरी का लगा के और बहुत बहुत धन्यवाद सर के आपने अपने मुखारविन से जो बात बोले बहुत बहुत धन्यवाद चौपाल संबाद के तरफ से आपको सभी साथियों को मेरे तरफ से हरित बधाई और सुखावने